बच्चों, प्रारंभिक लेखों के पुस्तकों के अंतर्गत हमने देखा कि किस प्रकार एक व्यापारी अपने व्यापार में प्रतिदिन होने वाले व्यवहारों को याद रखने के लिए, उनका लेखा करने के लिए पंजी प्रविष्टियों का प्रयोग करता है। ये पंजी प्रविष्टियाँ ही जनरल एंट्रीज कहलाती हैं। जब हम इनको कई भागों में विभाजित कर देते हैं या इसका एक परिवर्तित रूप की अगर बात की जाए तो उसे हम सहायक बही के रूप में देखते हैं। वास्तव में सहायक बहियाँ जो पुराने जो हमारे जनरल्स हुआ करते थे उन्हीं का एक परिवर्तित रूप है। आइए देखते हैं सहायक बहियाँ क्या है और ये कब बनाई जाती हैं। तो अगर हम सहायक बहियों की बात करें तो वास्तव में ये प्रारंभिक लेखों की पुस्तकों के अंतर्गत एक तो जनरल प्रविष्टियों का एक विकसित रूप है। सबसे महत्वपूर्ण बात ये है कि जब हम व्यापार संबंधी प्रविष्टियाँ देखते हैं, व्यापार से संबंधित प्रश्न देखते हैं, तो वहाँ हम कई तरह के व्यवहार देखते हैं, कई तरह के ट्रांजैक्शंस देखते हैं। कोई नगद व्यवहार रहता है, कोई उधार व्यवहार रहता है, कोई माल से संबंधित रहता है, कोई संपत्तियों के क्रय विक्रय से संबंधित रहता है। कई व्यवहार ऐसे भी हमारे सामने आते हैं जो क्रय वापसी या विक्रय वापसी से संबंधित होते हैं। तो ये अलग-अलग प्रकृति के व्यवहार होते हैं और इनका लेखा अलग-अलग तरह से किया जाता है। जब हम सहायक बहियों की बात करते हैं तो इसके अंतर्गत उन क्रय और विक्रय का लेखा किया जाता है जो उधार क्रय विक्रय से संबंधित होते हैं। अब अगर केवल उधार क्रय विक्रय की हम बात करें तो ये जो क्रय विक्रय है ये माल का होना चाहिए, यानी ऐसे वस्तु का जिसको हम फिर से वापस बेचने के लिए खरीदते हैं व्यापार में, जो कि माल कहलाती है, जिसके बारे में हमने पिछले अध्याय में भी पढ़ा है। लेकिन अगर यही क्रय विक्रय संपत्तियों से संबंधित हो, यानी स्थायी संपत्तियों से संबंधित हो, तो उस वो क्रय विक्रय भले ही उधार हो, हम उसको सहायक बहियों के अंतर्गत उसकी प्रविष्टियां नहीं करते हैं। तो कुल मिलाकर जब हम सहायक बही की बात करते हैं तो इसके बारे में एक बात तो ये जान लेना जरूरी है कि वास्तव में ये जनरल के ही एक अंग है और विशिष्ट व्यवहारों से, यानी अलग-अलग तरीके के जो व्यवहार होते हैं उनसे इसका संबंध होता है। और अगर हम बात करें कि ये जो जनरल के वर्गीकरण के अंतर्गत आते हैं तो किस-किस भागों में इनको विभाजित किया गया है, तो आइए एक नज़र डालें जनरल के वर्गीकरण पर, या जिसे हम जनरल का उप विभाजन भी कहते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें देखते हैं कि इसके अंतर्गत हम क्रय बही बनाते हैं, विक्रय बही बनाते हैं, फिर हम क्रय वापसी बही बनाते हैं, विक्रय वापसी बही हम इसके अंतर्गत बनाते हैं, फिर हम प्राप्य विपत्र बही बनाते हैं, देय विपत्र बही बनाते हैं, मुख्य जनरल बनाते हैं और उसके बाद हम खुदरा रोकड़ बही यानी कि पिटी कैश बुक भी बनाते हैं।
अब इसमें हम ये देखते हैं कि ये सारे जो वर्गीकरण है ये वास्तव में सहायक बहियों के प्रकार ही हैं। एक नज़र हम सहायक बहियों के अन्य प्रकार पर डालें तो इसके अंतर्गत रोकड़ बही भी आती है। रोकड़ खाता ना बोलकर रोकड़ बही शब्द का प्रयोग हम यहाँ पर करते हैं। और अगर रोकड़ बही के विभाजन की हम बात करते हैं तो इसके अंतर्गत साधारण रोकड़ बही, द्विस्तंभी रोकड़ बही और त्रिस्तंभी रोकड़ बही, तीन तरह की रोकड़ बही आती है। किसी भी व्यापार में व्यवहार, जब नगद व्यवहार प्रभावित होता है तो वहाँ पर तीन चीज़ें प्रभावित होती हैं, एक तो रोकड़, दूसरा बैंक और तीसरा बट्टा। तो ये तीन चीज़ें जब एक साथ प्रभावित होती हैं तो जो भी प्रश्न जिनको हम हल कर रहे हैं उसकी प्रकृति को ध्यान में रखते हुए हमको देखना होगा कि यहाँ पर हमको साधारण रोकड़ बही से काम चल जाएगा या हमको द्विस्तंभी रोकड़ बही बनाना है या त्रिस्तंभी रोकड़ बनाना है। अब मान लीजिए केवल रोकड़ से संबंधित व्यवहार है, नगद क्रय विक्रय से संबंधित व्यवहार है, नगद लेन देन से संबंधित व्यवहार है, तो वहाँ पर साधारण रोकड़ बही से काम चल जाता है। लेकिन यही हम देखते हैं कि कई बार बैंक और रोकड़ एक साथ प्रभावित होते हैं। एक ही प्रश्न में बैंक से संबंधित कुछ प्रविष्टियां दी जाती हैं, रोकड़ से संबंधित कुछ प्रविष्टियां दी जाती है, तो अब दोनों की प्रविष्टियां कहीं ना कहीं करनी है तो हम दोनों को एक साथ करके द्विस्तंभी रोकड़ बही बना लेते हैं। तीसरा जो होता है, कई बार बट्टा भी इसमें इंक्लूड हो जाता है, यानी रोकड़ है, बैंक है, साथ में बट्टे संबंधी भी प्रश्न पॉइंट्स जो है वो दिए हुए हैं, तो हम इसी कॉलम में एक अन्य बट्टा कॉलम भी ऐड कर देते हैं, तो जो होता है वो त्रिस्तंभीय रोकड़ बही बन जाता है। आइए इनके प्रारूप पर एक नज़र डालें। तो जब हम साधारण रोकड़ बही बनाते हैं तो साधारण खतौनी का जो प्रारूप होता है, इस तरह का प्रारूप हमें साधारण रोकड़ बही के अंतर्गत प्राप्त होता है, जिसमें हम तिथि के साथ विवरण यानी कि पर्टिकुलर एलएफ और अमाउंट कॉलम डेबिट साइड में प्राप्त करते हैं और सेम टू सेम इतना ही हम फिर क्रेडिट साइड में प्राप्त करते हैं। अब इसका पूरा का पूरा प्रारूप साधारण रोकड़ बही के साथ जैसा ही है, लेकिन हमने रोकड़ बही की विशेषताओं में देखा कि इसका जो आकार होता है, इसके जो कॉलम होते हैं वो सुविधानुसार घटाए या बढ़ाए जा सकते हैं। तो द्विस्तंभी रोकड़ बही की अगर हम बात करें तो इसमें राशि यानी कि कैश राशि, कैश अमाउंट के साथ साथ बट्टे का भी कॉलम होता है। क्रय या विक्रय की दशा में बट्टा दिया या लिया जाता है तो बट्टे का कॉलम भी इसमें होता है। आ, रोकड़ और बट्टा दो कॉलम होने के कारण इसको हम द्विस्तंभी यानी डबल कॉलम कैश बुक कहते हैं। ठीक इसी तरह जब बैंक, कैश और बट्टा तीनों एक साथ प्रभावित होते हैं, तीनों के लिए हमको रोकड़ बही बनानी यानी कि त्रिस्तंभीय रोकड़ बही अगर हमको बनाना है तो उसके फॉर्मेट में आप यहाँ पे देख रहे हैं कि डेट पर्टिकुलर अलग सेम रहता है, लेकिन तीन अमाउंट के कॉलम यहाँ पर दिखाई देते हैं। एक में कैश लिखते हैं हम, एक में बैंक लिखते हैं और एक में डिस्काउंट लिखते हैं। और ये डेबिट साइड का और सेम यही जो कॉलम है वो क्रेडिट साइड में बनते हैं। तो ये तो बात कही हमने रोकड़ बही की। अब अगर हम क्रय बहियों पर एक ध्यान दें, हमने सिर्फ नाम देखा है कि कौन-कौन सी क्रय बहियाँ होती हैं। अब हम देखते हैं कि इसके अंतर्गत हम क्या-क्या लिखते हैं, यानी कि थोड़ा सा हम डिटेल में इसको समझते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें क्रय बही की, तो क्रय बहियों में केवल और केवल उधार माल के क्रय संबंधी लेखा ही किया जाता है। अगर नगद माल से संबंधित कोई ट्रांजैक्शन है, कोई व्यवहार है, तो उसका लेखा हमको क्रय बही में नहीं करना है। दूसरी बात, केवल उधार माल के क्रय का ही लेखा हमको क्रय बही में करना है। उधार संपत्ति, उधार किसी प्रकार की कोई स्थायी संपत्ति, अस्थायी संपत्ति हो तो उसके क्रय का लेखा हमको क्रय बही में नहीं करना है, भले ही वो उधार क्रय की गई हो। दूसरा यहाँ पर हम देखते हैं विक्रय बही। विक्रय बही का भी यही नियम है कि केवल उधार विक्रय का लेखा हम यहाँ पर करते हैं, या हम ये कह सकते हैं कि केवल उधार माल के विक्रय का लेखा किया जाता है। यहाँ पर भी संपत्तियों के विक्रय से इसका कोई संबंध नहीं होता, यानी कि संपत्तियों के विक्रय का लेखा हम इसके अंतर्गत नहीं करते हैं। विक्रय बही के संबंध में एक जो सबसे महत्वपूर्ण बात ध्यान में रखना है, वो हमको ये ध्यान में रखना है कि अगर प्रश्न में विक्रय के अंतर्गत स्वीकृति या वापसी की शर्त पर माल भेजा गया है, कई बार व्यापारी जो होते हैं वो जो दूसरे पक्षकार जो होते हैं उनको कुछ माल भेजते हैं कि अगर आपको रखना है तो स्वीकृत करना है तो आप उसको रख सकते हैं और या तो फिर उसको वापस कर सकते हैं। तो जिसे हम सीधे शब्दों में कहते हैं स्वीकृति या वापसी के शब्द पर माल की शर्त पर माल भेजना। तो अगर कोई माल स्वीकृति या वापसी की शर्त पर भेजा गया है तो इसका लेखा हमको विक्रय बही में नहीं करना है, इस बात का हमको विशेष ध्यान रखना है। तीसरी हमारी बही आती है क्रय वापसी बही। जिस प्रकार हम क्रय बही और विक्रय बही बनाते हैं, ठीक उसी तरह हम क्रय वापसी बही और विक्रय वापसी बही भी बनाते हैं। तो अगर हमको क्रय वापसी बही बनाना है तो हम अपने प्रश्न में देखेंगे कि कहाँ कहाँ पर जो हमने माल बेचा था वो वापस आया। केवल जो क्रय वापसी वाले जो व्यवहार होते हैं उनका लेखा हम इसके अंतर्गत करते हैं। बहुत साधारण से शब्दों में, संक्षिप्त में हम इनका लेखा यहाँ पर कर देते हैं, लेकिन हमको एक बात का विशेष ध्यान रखना होता है कि क्रय वापसी का कारण क्या था, क्यों हमने माल वापस किया, खरीदा हुआ माल। तो कई कारण हो सकते हैं, जैसे माल का नमूने के अनुसार ना होना, माल का क्षतिग्रस्त होना या प्रेषण की शर्त पर जो माल होता है। तो बहुत सारे ऐसे कारण होते हैं जिनके कारण माल को वापस करना पड़ता है।
तो जब हम इनका लेखा करेंगे क्रय वापसी बही में, तो एक बात का हमको विशेष ध्यान रखना है कि अगर कारण दिया गया है प्रश्न में, कारण हमको मालूम है कि वापसी का क्या कारण है, तो उसको हमको ब्रैकेट में अनिवार्य रूप से लिखना होता है। और ठीक यही नियम विक्रय वापसी बही पर भी लागू होता है। जो भी माल बेचे गए थे उनमें से जो भी माल वापस आ गए हमारे पास, विक्रय किया गया, किया था हमने, और वो माल अगर वापस आ गए हमारे पास, तो विक्रय वापसी के रूप में हम इसका लेखा करते हैं। और यहाँ पर भी हमको कारण लिखना जरूरी हो जाता है कि किस कारण से वो हमारा जो बेचा गया माल है वो वापस आया है। कुछ विपत्र ऐसे होते हैं जैसे विनिमय विपत्र, प्रतिज्ञा पत्र, हुंडिया, ये ऐसे विपत्र हैं, ये साधारण शब्दों में कहा जाए तो एक पत्र है जिनमें ये लिखा रहता है कि कुछ निश्चित समय के पश्चात या किसी निश्चित तिथि पर जिस व्यक्ति को आपने माल उधार दिया है, बेचा है, वो आपको राशि का भुगतान करेगा। तो क्योंकि आपने माल किसी को बेचा है, अब आपको राशि उसकी मिलेगी, तो वो आपके लिए हो जाता है प्राप्य विपत्र, जिसके बारे में हम आगे आने वाले अध्याय में और विस्तार से पढ़ेंगे। तो फिलहाल ये जान लेना जरूरी है कि प्राप्य विपत्र के अंतर्गत जो राशि है वो हमको प्राप्त होनी होती है, तो ये एक प्रकार से हमको प्राप्त राशि होती है और इसका जो लेखा होता है वो जिस तरह हम क्रय वापसी बही, विक्रय वापसी बही, क्रय बही, विक्रय बही में सारांश उसका लिख कर बनाते हैं, तो ठीक इसी तरह सारांश लिखकर हमको कि कहाँ से हमको प्राप्य विपत्र प्राप्त हुआ है, और इसी तरह से सारांश लिखकर हम प्राप्य विपत्र बही का निर्माण कर लेते हैं। और ठीक इसी तरह से हम देय विपत्र बही का भी निर्माण करते हैं। अब प्राप्य विपत्र से जस्ट अपोजिट जो है वो देय विपत्र हो जाता है, यानी कि एक ऐसा पत्र जिस पर कुछ राशि का भुगतान हमको करना है। हमने किसी से माल खरीदा था, भविष्य में हम उसको लिख के दे रहे हैं पत्र पर कि इस तिथि को हम आपको भुगतान कर देंगे। तो जिस तिथि को भुगतान करना है, जिस व्यक्ति को भुगतान करना है और जिस व्यवहार के लिए भुगतान करना है, इसका एक संक्षिप्त लेखा हम देय विपत्र बही के अंतर्गत करते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर मुख्य जनरल भी बनाते हैं हम। बहुत सारे ऐसे व्यवहार होते हैं जनरल्स के जिनके लिए अलग से खाता बनाने की ज़रूरत नहीं होती है। हमने देखा कि जो उधार क्रय विक्रय है, क्रय वापसी विक्रय वापसी है, उनके लिए तो हम सहायक बहियाँ बना देते हैं और नगद जो क्रय विक्रय है उनके लिए हम रोकड़ बही बना देते हैं। लेकिन इसके बाद भी अगर आप प्रश्न में देखेंगे तो बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स आ जाते हैं जो इनसे हट के हैं, कुछ नए हैं, तो उनके लिए अलग से खाता बनाने की ज़रूरत नहीं है। हम एक मुख्य जनरल बनाते हैं और मुख्य जनरल में वो सारी प्रविष्टियाँ हम कर देते हैं। तो इसके लिए अलग से किसी प्रकार की कोई सहायक बही रखने की ज़रूरत नहीं होती है।
अब अगर बात करें कि इनकी आवश्यकताओं की, कि क्यों है सहायक बहियों की आवश्यकता। जब हम जनरल एंट्री करते हैं तो जनरल एंट्री में हम सारे एंट्रीज करते हैं, चाहे वो उधार व्यवहार से संबंधित हो, चाहे वो नगद व्यवहार से संबंधित हो, और उसके बाद हम उसकी लेजर में पोस्टिंग कर सकते हैं। तो आ, क्या ज़रूरत है अलग से सहायक बही रखने की, क्या महत्व है इसकी, क्यों ज़रूरत है, क्यों आवश्यकता है, आइए इस पर एक नज़र डालें। सबसे पहले तो समय और श्रम की बचत होती है, क्योंकि जो हमारे जनरल्स होते हैं उनको हम कई भागों में बांट देते हैं। नगद को हम अलग कर देते हैं, उधार को हम अलग कर देते हैं, और अलग-अलग जो कार्य होते हैं वो अलग-अलग लोगों को श्रम विभाजन के अंतर्गत अलग-अलग लोगों को सौंप देते हैं। तो इससे समय भी बचता है और श्रम की भी बचत होती है। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें छल कपट पर नियंत्रण रहता है, क्योंकि जो है वो फेयर है, नगद जो है वो रोकड़ बही में चला जाता है, जितने भी उधार प्रविष्टि है, जितने भी उधार व्यवहार है वो अलग-अलग खातों में अलग-अलग लिखाए जाते हैं, तो जो भी रहता है वो आपके सामने स्पष्ट रूप से आता है। तीसरी एक आवश्यकता इसकी या फिर महत्व के रूप में हम देख सकते हैं कि विवरण अगर आपको प्राप्त करना हो तो उसमें सुगमता होती है। आपको अगर क्रय से संबंधित विवरण प्राप्त करना है तो आप क्रय वापसी देख सकते हैं, या उधार क्रय से संबंधित है, अगर उधार विक्रय से संबंधित कोई विवरण प्राप्त करना हो तो विक्रय बही में देख सकते हैं। क्रय वापसी या विक्रय वापसी संबंधित अगर कुछ ट्रांजैक्शन आपको देखने हो तो आप उसकी बहियों में जाके देख सकते हैं। तो बहुत आसानी से किसी पर्टिकुलर अगर किसी बही के बारे में, किसी व्यवहार के बारे में अगर आपको जानकारी प्राप्त करनी है तो बहुत आसानी से आप सहायक बहियों के द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। दूसरी एक बात यह है इसमें कि अशुद्धियों की इसमें जो संभावना होती है वो कम होती है। कई बार जब अपन जनरल्स करते हैं तो जनरल एंट्री गलत हो जाती है और उसके आधार पर जब हम लेजर पोस्टिंग करते हैं तो वहाँ पर गलती की संभावना बराबर बनी रहती है। लेकिन सहायक बहियों के द्वारा हम उधार को अलग कर देते हैं, नगद को अलग कर देते हैं और साथ ही साथ इन सभी व्यवहारों के लिए बहियों को भी अलग-अलग कर देते हैं। तो ये एक ऐसी परिस्थिति बनती है जहाँ पर त्रुटियों की संभावना कम होती है। अगले एक बिंदु पर हम नजर डालें तो इसमें खतौनी में भी सुविधा होती है। अब क्योंकि सारे व्यवहारों के लिए अलग-अलग बहिया बना दी गई है, जो डिस्काउंट वगैरह होते हैं वो उसमें से लेस कर दिए जाते हैं, नेट अमाउंट हमको वहाँ पर प्राप्त हो जाती है। तो केवल हमको उस नेट अमाउंट पर और वो जो व्यवहार है अलग-अलग बहियों पर अलग-अलग तरह के, उनको बस ध्यान में रखते हुए हम बहुत आसानी से खतौनी इनकी कर सकते हैं। साथ ही साथ एक बात ये भी देखने में के लिए आती है कि ये सभी व्यापारी के लिए उपयुक्त हैं, चाहे वो छोटे स्तर पर कार्य कर रहा हो या बड़े स्तर पर, यानी फुटकर व्यापारी हो या थोक व्यापारी हो, सभी के लिए सहायक बहियों को रखना लाभप्रद होता है।
साथ में हम ये देखते हैं कि इसको लाने ले जाने में सुविधाएँ होती है। जैसे क्रय से संबंधित कोई जानकारी प्राप्त करनी है तो आपको केवल क्रय बही उठा के ले जाना है। विक्रय से संबंधित, उधार विक्रय से संबंधित जानकारी प्राप्त करनी है तो आपको केवल विक्रय बही ले जाना है। तो इनको एक स्थान से दूसरे स्थान पर लाने ले जाने में भी सुविधा होती है। और एक महत्वपूर्ण बात यह कि इनमें हिसाब किताब जो होते हैं वो सुरक्षित हो जाते हैं। जब भी आपको ज़रूरत पड़े आप जिससे जिस प्रकृति का व्यवहार जो आपको देखना है, चाहे वो उधार क्रय हो, उधार विक्रय हो, क्रय वापसी, विक्रय वापसी हो, उनको आप जब भी आपको ज़रूरत है आप बहुत आसानी से उनको देख सकते हैं। अब जनरल के उपविभाजन की हमने बात कही कि किस प्रकार हम जनरल का उपविभाजन करते हैं और उसको कई बहियों में हम उसको वर्गीकृत कर देते हैं। तो इसमें भी अपने कुछ नियम होते हैं और उस नियमों को ध्यान में रखते हुए ही हम जनरल का उपविभाजन करते हैं। जनरल के उप विभाजन के अपने कुछ नियम होते हैं, जैसे कि पहला नियम ये कहता है कि किसी व्यवसाय में कितनी सहायक बही रखनी है ये डिपेंड करता है उसके आकार पर या उसकी प्रकृति पर। किस तरह का व्यापार है, कितना बड़ा व्यापार है और क्या उसकी स्थिति है, क्रय विक्रय की क्या स्थिति है, इस पे डिपेंड करता है कि वो कितनी सहायक बहियाँ अपने व्यापार में रखेगा। दूसरा यहाँ पे हम देखते हैं कि जनरल के उपविभाजन के बाद एक ही प्रकार के सौदे उससे संबंधित बहियों में लिखे जाने चाहिए। जैसे क्रय उधार क्रय से संबंधित जो है वो आ, केवल क्रय बही में, उधार विक्रय से संबंधित जो है वो केवल विक्रय बही में, उधार क्रय वापसी से संबंधित अगर लेखे हैं तो क्रय वापसी बही में, विक्रय वापसी से संबंधित लेखे हैं तो विक्रय वापसी बही में है। रोकड़ नगद जो लेखे हैं वो रोकड़ बही में चले जाते हैं और इसके बाद भी जो बच जाते हैं उनको हमने देखा कि मुख्य जनरल में हम उसकी एंट्रीज कर देते हैं। तो इनका हमको विशेष ध्यान रखना होता है। साथ में हम देखते हैं कि व्यवसाय में सभी प्रकार की जो सहायक बहिया रख होती है उनको रखना अनिवार्य नहीं है। जैसे कि हमने पहले भी देखा कि जैसे व्यापार की प्रकृति है, जितना उसका आकार है या जितनी उसको आवश्यकता है उतनी ही वो सहायक बहिया रखता है। और एक महत्वपूर्ण बात कि आवश्यकता अनुसार सहायक बहियों की जो संख्या है इसमें कमी या वृद्धि की जा सकती है। आपके व्यापार का स्वरूप बदलता रहता है या आकार भी बदलता रहता है, तो जैसे जैसे सहायक बहियों की कमी या वृद्धि की जरूरत पड़ती जाती है आप उनमें कमी या वृद्धि कर सकते हैं।
क्रय बही का प्रारूप यहाँ पर हम देख रहे हैं। क्रय बही जब हम बनाते हैं तो इसमें फर्स्ट कॉलम डेट का आता है और सेकंड पर्टिकुलर हम लिखते हैं, फिर उसके बाद इनवॉइस नंबर, बीजक क्रमांक और फिर खाता पृष्ठ एलएफ। उसके बाद दो कॉलम राशियों के लिए आते हैं, जिसमें एक में हम अमाउंट लिखते हैं और दूसरे में हम नेट अमाउंट लिखते हैं। अमाउंट का जो कॉलम है वहां पर हम आ, उन अमाउंट्स को लिखते हैं जिनमें से हमको कुछ डिडक्ट करना होता है, कुछ माइनस करना होता है। जैसे हमने देखा वीडियो में कि डिस्काउंट वगैरह की कोई अमाउंट है तो उसको हम पहले अमाउंट कॉलम में लिखेंगे, फिर डिस्काउंट माइनस करने के बाद फिर हम उसको नेट अमाउंट कॉलम में लिखेंगे।
तो क्रय बही के बारे में हमने जाना, एक नज़र हम क्रय बही के नियमों पर डालें और उसके बाद हम देखेंगे कि व्यवहारिक रूप से क्रय बही का निर्माण किस प्रकार किया जाता है। हमने देखा कि क्रय बही का निर्माण हम केवल उधार क्रय के लिए करते हैं। आ, दूसरी बात हमको यहाँ जान लेना जरूरी है कि केवल माल संबंधी उधार क्रय होना चाहिए, संपत्ति से संबंधित नहीं होना चाहिए। और एक चीज़ हमको यहाँ पर विशेष ध्यान रखना है कि स्वीकृति या वापसी की शर्त पर भेजा गया माल, प्रेषण पर भेजा गया जो माल होता है उसको हमको इसके अंतर्गत प्रविष्टि उसकी नहीं करनी है। आइए क्रय बही के प्रारूप पर एक नज़र डालें। जब हम क्रय बही के प्रारूप का निर्माण, क्रय बही संबंधी प्रश्नों का हमको हम हल करते हैं तो कुछ इस तरह का प्रारूप हम अपने सामने रखते हैं, जिसके अंतर्गत सबसे पहले डेट, फिर पर्टिकुलर विवरण कॉलम और एलएफ, उसके बाद जो अमाउंट कॉलम होते हैं वो दो होते हैं। एक तो अमाउंट कॉलम होता है जिसको कई बार हम डिटेल्स कॉलम भी बोलते हैं, और दूसरा होता है नेट अमाउंट कॉलम। जब हम व्यवहार की एंट्री करते हैं तो प्रश्न के अकॉर्डिंग जो भी व्यवहार रहता है उधार क्रय से संबंधित उसको हम विवरण कॉलम में लिखते हैं, लेकिन उसके पहले हम उसका डेट डालते हैं। एक उदाहरण के तौर पर जैसे हमने यहाँ पर देखा कि 2010 1 जनवरी मोहन से उधार माल खरीदा, 100 डब्बे पेंसिल के दर पाँच रुपए प्रति डब्बा, 30 किताबें दर दस रुपए प्रति किताब। इस तरह का व्यवहार है हमारे सामने। जब हम क्रय बही में इसकी पोस्टिंग करेंगे, इसको लिखेंगे, तो एक तो हम पूरा का पूरा विवरण लिखते हैं और कई बार हम इसको संक्षिप्त में भी लिखते हैं। आ, बेहतर होगा कि हम इसको संक्षिप्त यहाँ पर पूरा का पूरा विवरण लिख दें, क्योंकि बहुत छोटे-छोटे से आ, जो इसके बिंदु रहते हैं वो होते हैं। यहाँ पर हम लिखेंगे पर्टिकुलर, सबसे पहले तो हम डेट डालेंगे 2010 1 जनवरी, और विवरण कॉलम में हम लिखेंगे मोहन से उधार माल खरीदा, और फिर हम उसके नीचे उसके जो अमाउंट्स हैं उसको लिखेंगे। जैसे हम यहाँ पर देख रहे थे कि 100 डब्बे पेंसिल के दर तीस रुपए प्रति डब्बा, तो यहाँ पर उसके नीचे हम लिखेंगे 100 डब्बे पेंसिल के दर प्रति डब्बा तीस रुपए। नीचे हम कैलकुलेशन करेंगे तीस गुणित सौ, और उसके बाद हम इसको डायरेक्ट नेट अमाउंट कॉलम में लिखेंगे। दूसरा यहाँ पर इसी तरह सेम टू सेम एंट्री हम, हमने जो आ, बुक खरीदी थी, किताबें जो खरीदी थी उनके लिए लिखेंगे किताबें खरीदी, आ, कितनी किताबें खरीदी, किस दर से खरीदी और टोटल अमाउंट कितनी हुई। इस तरह से हम इसकी प्रविष्टि डायरेक्ट नेट अमाउंट कॉलम में कर देंगे। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ ध्यान में रखने की है कि यहाँ पर हमको अगर बट्टे से संबंधित कोई प्रविष्टि नहीं दी गई है तो हम अपने अमाउंट को डायरेक्ट नेट अमाउंट में लिख सकते हैं और टोटल करके फिर बंद कर सकते हैं जब हमारी क्रय बही कंप्लीट हो जाए। लेकिन अगर बट्टा भी दिया गया है तो हम किस तरह से लिखेंगे?
इस प्रश्न में हम देख रहे हैं, सोहन से उधार माल खरीदा, दस डिब्बे पेंसिल दर सौ रुपए प्रति डब्बा, व्यापारिक छूट दी दस प्रतिशत। हम इसको किस प्रकार लिखेंगे अपनी क्रय बही में? सोहन से माल खरीदा, डैश करके उसके नीचे लिखेंगे हम दस डिब्बे पेंसिल दर सौ रुपए प्रति डब्बा। अब ये सौ गुणित दस जो एक हजार रुपए है, इसकी एंट्री हम करेंगे पहले अमाउंट कॉलम में। हम डायरेक्ट इसको नेट अमाउंट में नहीं लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर बट्टे से संबंधित बात भी कही गई है। तो इस एक हज़ार को लिखेंगे हम अमाउंट कॉलम में और फिर यही विवरण में हम माइनस करके दर्शाएंगे, माइनस व्यापारिक बट्टा दस प्रतिशत। और अब हम अमाउंट कॉलम में ही एक हज़ार का दस प्रतिशत यानी कि सौ रुपये वहाँ पर लिखेंगे। फिर हम यहाँ पर एक लाइन खींच के बंद करेंगे। अब जो दोनों का डिफरेंस है एक हज़ार माइनस सौ, नौ सौ रुपये, अब हम उसकी पोस्टिंग नेट अमाउंट कॉलम में करेंगे। तो एक बात का आपको ध्यान में रखना है कि अगर किसी प्रकार के बट्टे के बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है तो हम डायरेक्ट नेट अमाउंट कॉलम में डाल देंगे अमाउंट को, और अगर बट्टे से संबंधित जानकारी दी गई है तो पहले हम अमाउंट कॉलम में लिखेंगे, फिर बट्टा माइनस करेंगे और फिर उसके बाद जो अमाउंट आती है बैलेंस उसको हमको नेट अमाउंट कॉलम में लिखना है। दूसरा एक तरीका होता है, कई बार बहुत सारे एक ही व्यापारी से कई सारी चीज़ें हमने खरीद ली होती है तो उनकी पोस्टिंग हम अलग-अलग ना करके एक बार ही विवरण में कर लेते हैं, फिर उसके अमाउंट को हम बाहर लिखते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम देखते हैं कि श्याम ट्रेडर्स से माल खरीदा, सूती कपड़ा सात सौ रुपये, रेशमी कपड़ा तीन सौ रुपये, ऊनी कपड़ा दो सौ रुपये। अब क्योंकि व्यवहार एक साथ किए गए हैं तो इनके प्रविष्टि हम किस प्रकार करेंगे, क्रय बही में हम लिखेंगे। इनकी प्रविष्टि हम किस प्रकार करेंगे, क्रय बही में लिखेंगे श्याम ट्रेडर्स से माल खरीदा, रेशमी कपड़ा उसके अमाउंट लिखेंगे, सूती कपड़ा उसके अमाउंट लिखेंगे और ऊनी कपड़ा उसके अमाउंट लिखेंगे। और फिर हम तीनों का जो टोटल है उसको हम डायरेक्ट नेट अमाउंट कॉलम में लिख सकते हैं। इसमें भी अगर बट्टा आता है तो पहले हम अमाउंट कॉलम में लिखेंगे, फिर बट्टा घटाएंगे और उसके बाद जो बैलेंस अमाउंट आती है उसको हम नेट अमाउंट कॉलम में लिखेंगे। तो किस किस तरह के प्रश्न होते हैं, किस तरह से हम इनको इनका लेखा करते हैं, इसको जानने के लिए आइए हम क्रय बही से संबंधित कुछ प्रश्नों को देखें।
निम्नलिखित व्यवहारों से गिरीश ब्रदर्स की क्रय बही तैयार कीजिए एवं क्रय खाता भी खोलिए।
वर्ष 2011 में जनवरी एक निकिता सेल्स से पाँच प्रतिशत व्यापारिक बट्टे पर निम्न माल खरीदा। पंद्रह साड़ी मृगनयनी दर तीन सौ रुपये प्रति साड़ी, पच्चीस साड़ी रूपमती दर दो सौ पचास रुपये प्रति साड़ी। दस जनवरी कविता सेल से 10 प्रतिशत व्यापारिक बट्टे एवं 2 प्रतिशत नगद बट्टे पर माल खरीदा। रेशमी कपड़ा पाँच सौ रुपये, ऊनी कपड़ा पंद्रह सौ रुपये, सूती कपड़ा पच्चीस सौ रुपये। यहाँ पर क्योंकि हमको क्रय बही और क्रय खाता दोनों ही खोलना है, सबसे पहले हम गिरीश ब्रदर्स की पुस्तकों में क्रय बही बनाएँगे। और जैसे कि हमने जाना कि जब हम क्रय बही बनाते हैं तो उसके अंतर्गत हम केवल उधार क्रय को लिखते हैं और मुख्य रूप से हम इसके लिए जिस सारणी का प्रयोग करते हैं, जो टेबल हम बनाते हैं यहाँ पर, उसमें कुल मिलाकर छह कॉलम होते हैं, जिसमें सबसे पहला कॉलम जो होता है वो डेट का होता है और दूसरा कॉलम विवरण का होता है, पर्टिकुलर जिसे हम कहते हैं। उसके बाद हमको इसमें इनवॉइस नंबर और एलएफ का एक कॉलम होता है और उसके बाद हमको इसमें डिटेल अमाउंट लिखनी होती है और लास्ट कॉलम में हमको नेट अमाउंट लिखनी होती है। तो सबसे पहले हम पहला जो हमारा व्यवहार है उसकी एंट्री करेंगे। पहले व्यवहार में एक जनवरी को बताया गया है कि निकिता सेल से खरीदा गया है, तो सबसे पहले हम विवरण यहाँ पर लिखेंगे पूरा, निकिता सेल से खरीदा और क्या-क्या चीज हमने खरीदी है उसका हम पूरा विवरण लिखेंगे। जब हम क्रय बही बनाते हैं तो मुख्य रूप से इसमें किसी प्रकार की कोई बहुत, बहुत सारी कैलकुलेशंस नहीं होती है, लेकिन इसका जो लिखने का तरीका है, विवरण है, वो हमको विस्तृत रूप से देना आवश्यक होता है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि निकिता सेल से हमने पंद्रह साड़ी मृगनयनी दर तीन सौ रुपए प्रति साड़ी के हिसाब से खरीदा है। पंद्रह गुणित तीन सौ यानी पैंतालीस सौ रुपए की हमने यहाँ पर मृगनयनी साड़ी खरीदी है, जिसे हम डिटेल कॉलम में लिखेंगे पहले। और उसके बाद इसी निकिता सेल्स से ही पच्चीस साड़ी रूपमती दर दो सौ पचास रुपए प्रति साड़ी, इस प्रकार हम इसका विवरण लिखेंगे और इसके नीचे इसकी कैलकुलेशन को दर्शाया जाएगा। Twenty five into two fifty equal to six thousand two hundred fifty और फिर हम इसको डिटेल कॉलम में लिख देंगे और इन दोनों को हम टोटल कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें पाँच प्रतिशत व्यापारिक बट्टा निकालेंगे। तो दोनों तरह की जो साड़ियां हैं उनका कुल मूल्य जो है, टोटल जो वैल्यू है वो है टेन थाउजेंड सेवन फिफ्टी। तो इसमें अब हम फाइव परसेंट डिस्काउंट कैलकुलेट कर लेंगे जो कि आएगा five hundred thirty seven point five zero. और इसको भी हम, क्योंकि ये डिस्काउंट है और डिस्काउंट हम नेट प्राइस में से माइनस करते हैं, तो इसको भी हम माइनस कर देंगे तो अमाउंट जो आएगी वो आ जाएगी ten thousand two hundred twelve rupees fifty पैसे।
जिसको हम अमाउंट कॉलम में यानी कि नेट अमाउंट कॉलम में लिख देंगे। आ, उसके बाद 10 जनवरी को कविता सेल से खरीदा है आ, जो कपड़ा उसको हमने अलग अलग यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसे कि रेशमी कपड़ा पाँच सौ रुपए का, ऊनी कपड़ा पंद्रह सौ रुपए का और सूती कपड़ा जो है वह पच्चीस सौ रुपए का, यानी कि कुल मिलाकर पैंतालीस सौ रुपए, फोर थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड यहाँ पर का माल हमने खरीदा है। और फिर तीनों का जो टोटल है उस पर हम टेन परसेंट ट्रेड डिस्काउंट और two percent cash discount calculate करेंगे। तो सबसे पहले जब हम फोर थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड पर ten percent cash trade discount calculate करेंगे तो वो फोर फिफ्टी आएगा। इसको हम फोर थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड में से माइनस कर देंगे तो फोर थाउज़ेंड फिफ्टी यहाँ पर आएगा। यहाँ जिसे हम बाहर लिखेंगे नेट अमाउंट कॉलम में। एक चीज हमको यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि क्योंकि ये हमारा हमारी क्रय बही है, परचेस बुक है, और इसमें हम केवल उधार व्यवहार की ही एंट्री करते हैं और नगद बट्टा हालाँकि यहाँ पर दिया गया है, लेकिन नगद बट्टे की, नगद व्यवहार की हमको यहाँ पर एंट्री नहीं करनी है, तो नगद बट्टा को हमको यहाँ पर इग्नोर करना है, उसको हम कहीं पे भी कैलकुलेट नहीं करेंगे। तो कुल मिलाकर निकिता सेल्स से जो खरीदा गया था उसकी नेट अमाउंट थी ten thousand two hundred twelve rupees fifty पैसे और कविता सेल्स से जो खरीदा गया था उसकी नेट अमाउंट थी फोर थाउज़ेंड फिफ्टी। तो अगर हम गिरीश ब्रदर्स के परचेज बुक का टोटल करते हैं तो वो आता है fourteen thousand two hundred sixty two point five zero. अब क्योंकि हमको यहाँ पर क्रय खाता भी बनाना है तो हम यहाँ पर क्रय खाता बनाएँगे और जिस तरह से हमने इस पूरे कैलकुलेशन में यहाँ पर हमने नेट अमाउंट कैलकुलेट कर ली है तो केवल नेट अमाउंट को ही क्रय खाते में हम यहाँ लिखेंगे। तो जिस तरह से हम लेजर बनाते हैं, लेजर के अकॉर्डिंग हम क्रय खाता यहाँ पर खोलेंगे और डेबिट साइड में हम डेट पर्टिकुलर अमाउंट लिखेंगे और वैसे ही क्रेडिट में भी हम डेट पर्टिकुलर अमाउंट लिखेंगे। और क्योंकि क्रय खाता है ये और जनरल एंट्री के आधार पर हमको यहाँ पर लेजर पोस्टिंग करनी है। जब भी हम किसी से माल खरीदते हैं तो वहां पर हमारी एंट्री में क्रय खाता परचेस अकाउंट जो है वो डेबिट होता है। तो परचेस अकाउंट के डेबिट साइड में हमको यहाँ पर लिखना है to Nikita sales ten thousand two hundred twelve point five zero और 10 जनवरी की एंट्री हमको यहाँ पर करनी है to Kavita sales four thousand fifty और इस तरह से हम इस अकाउंट को क्लोज कर देंगे। निम्नलिखित लेन देनों को जयप्रकाश सिन्हा की क्रय बही में लिखिए और खतौनी कीजिए। वर्ष 2006 1 जनवरी मेसर्स प्रकाश ब्रदर्स से खरीदा पचास रुपए दर्जन की दर से 10 दर्जन पेंसिल जिस पर व्यापारिक बट्टा 10 प्रतिशत है। तीस रुपए दर्जन की दर से पाँच दर्जन फाउंटेन पेन जिस पर व्यापारिक बट्टा 10 प्रतिशत है। 10 जनवरी मेसर्स राम स्टोर से खरीदा पच्चीस रुपए प्रति दर्जन की दर से 10 दर्जन पेंसिल व्यापारिक बट्टा 8 प्रतिशत।
पंद्रह जनवरी मेसर्स बजरंग ट्रेडर्स से खरीदा बीस रुपए प्रति दर्जन की दर से दस दर्जन पेंसिल व्यापारिक बट्टा पाँच प्रतिशत, तीस रुपए प्रति दर्जन की दर से दस दर्जन फाउंटेन पेन व्यापारिक बट्टा पाँच प्रतिशत। इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि हमको एक तो क्रय बही बनानी है और खतौनी भी करने, यानी इसको लेजर पोस्टिंग भी हमको करनी है, तो हमको ये देखना होगा कि इस पूरे क्वेश्चन में कौन-कौन से पक्ष जो है वो प्रभावित हो रहे हैं, किनका किनका नाम आता है, उन सभी के लिए हम अलग से लेजर पोस्टिंग करेंगे। फिलहाल जब हम जयप्रकाश सिन्हा के बुक में परचेज बुक बनाएँगे तो हमको ध्यान में रखना है कि वहाँ पर हमको केवल क्रेडिट परचेस यानी कि उधार क्रय की प्रविष्टि ही करनी है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम 2006 जनवरी 1 को उधार क्रय की प्रविष्टि करेंगे, जो कि हमने मेसर्स प्रकाश ब्रदर्स से खरीदा है। तो हम इसका विवरण लिखेंगे, मेसर्स प्रकाश ब्रदर्स से खरीदा दस दर्जन पेंसिल दर पचास रुपए प्रति दर्जन, और कैलकुलेशन यहाँ पर कर, यहाँ पर हम करेंगे टेन इंटू फिफ्टी और ये फाइव हंड्रेड आ जाएगा। उसके बाद हम लिखेंगे पाँच दर्जन फाउंटेन पेन तीस रुपए प्रति दर्जन की दर से, फाइव इंटू थर्टी ये वन फिफ्टी हो जाएगा। और टोटल हम डिटेल कॉलम में लिखेंगे फाइव हंड्रेड और वन फिफ्टी को, और टोटल इसका करेंगे सिक्स हंड्रेड फिफ्टी। अब हमको इस पे क्योंकि टेन परसेंट डिस्काउंट दोनों में ही था तो इसलिए हम इसको कंबाइन कैलकुलेट कर ले रहे हैं, और सिक्स फिफ्टी का टेन परसेंट हम डिस्काउंट यहाँ कैलकुलेट करेंगे सिक्सटी फाइव आएगा, सिक्स फिफ्टी में से सिक्सटी फाइव हम लेस कर देंगे तो फाइव हंड्रेड एटी फाइव हमारी नेट अमाउंट हो जाएगी। उसके बाद दस जनवरी को हम यहाँ पर मिसेस राम स्टोर से खरीद रहे हैं, उसकी एंट्री हम कर देंगे। मिसेस राम स्टोर से खरीदा दस दर्जन पेंसिल दर पच्चीस रुपए प्रति दर्जन, तो ten into twenty five two fifty, और इस पर हमको एट परसेंट डिस्काउंट देना है तो टू फिफ्टी, और इसमें हम टू फिफ्टी का एट परसेंट डिस्काउंट यहीं पे माइनस कर देते हैं तो ये हो जाएगा ट्वेंटी रुपीज़, और नेट अमाउंट जो है इसकी वो हो जाएगी टू हंड्रेड थर्टी। नेक्स्ट हम फिफ्टीन जनवरी को मेसर्स बजरंग ट्रेडर्स से खरीद रहे हैं, तो यहाँ पर हम यहाँ पर इसका विवरण लिखेंगे। मेसर्स बजरंग ट्रेडर्स से खरीदा दस दर्जन पेंसिल दर बीस रुपए प्रति दर्जन, तो ten into twenty two hundred. दस दर्जन फाउंटेन पेन दर तीस रुपए प्रति दर्जन, तो ten into thirty three hundred. तो ये टोटल कॉलम में हम इसको लिखेंगे और ये हो जाएगा टू हंड्रेड और थ्री हंड्रेड फाइव हंड्रेड। और अब इस पर हमको फाइव परसेंट जो ट्रेड डिस्काउंट है वो कैलकुलेट करना है, तो फाइव परसेंट हम यहाँ पर ट्रेड डिस्काउंट कैलकुलेट कर देंगे दोनों को जोड़ के, तो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ यहाँ पर ट्रेड डिस्काउंट आ जाएगा और फोर सेवेंटी फाइव जो है इसकी माइनस करने के बाद नेट अमाउंट आ जाएगी। अब नेट अमाउंट कॉलम को हम टोटल कर देंगे तो वन थाउजेंड टू हंड्रेड नाइन्टी जो है वो नेट अमाउंट यहाँ पर हो जाएगी।
अब क्योंकि यहाँ पर हमको खतौनी करने भी बोल रहा है तो यहाँ पर हम क्रय खाता एक बना सकते हैं। मिसेस प्रकाश ब्रदर्स का खाता प्रभावित हो रहा है, वो हम बना सकते हैं। मिसेस राम स्टोर का खाता प्रभावित हो रहा है, वो हम बना सकते हैं। और मिसेस बजरंग ट्रेडर्स का खाता प्रभावित हो रहा है, हम वो बना इसी तरह मेसर्स प्रकाश ब्रदर्स की पुस्तकों में मेसर्स प्रकाश ब्रदर्स की सहायक बही जब हम बनाएँगे तो क्योंकि यहाँ पर हमारी जनरल एंट्री के अकॉर्डिंग जब हमने मेसर्स प्रकाश ब्रदर्स से माल खरीदा तो हमारी जनरल एंट्री हुई है क्रय खाता डेबिट मेसर्स प्रकाश ब्रदर्स से। तो इसके आधार पर हम मेसर्स प्रकाश ब्रदर्स के खाते के क्रेडिट साइड में लिखेंगे क्रय खाता को। 2006 जनवरी एक हम इसकी डेट डालेंगे और इसके अमाउंट है पाँच सौ पचासी रुपए और यहीं पे हम इसको क्लोज कर देंगे। उसके बाद एक पॉइंट हमने क्रय के लिए देखा था, मेसर्स राम स्टोर से भी हमने माल खरीदा था तो उनका खाता भी यहाँ पर प्रभावित हो रहा है। तो यहाँ हमारी जनरल एंट्री हुई थी क्रय खाता डेबिट मेसर्स राम स्टोर्स से। तो क्योंकि मेसर्स राम स्टोर्स का खाता क्रेडिट हो रहा है, इसलिए मेसर्स राम स्टोर के खाते के क्रेडिट साइड में हम लिखेंगे क्रय खाता को और दो सौ तीस रुपए से हम इसकी एंट्री करेंगे। उसके बाद एक क्रय और हमने किया था, वो था मेसर्स बजरंग ट्रेडर्स थे। अब क्योंकि इन ये जो अलग-अलग क्रय हैं, इनके अलग-अलग बुक हम इसलिए बना रहे हैं क्योंकि वास्तव में यहाँ पर हम क्रय खाता नहीं बना रहे हैं, हम यहाँ पर जिन जिन व्यक्तियों से हमने जिन जिन व्यापारियों से माल खरीदा है उन व्यापारियों का हम खाता यहाँ पर बना रहे हैं। तो मेसर्स बजरंग ट्रेडर्स का हम अलग खाता बनाएँगे और उसकी जनरल एंट्री हो जाएगी क्रय खाता डेबिट मेसर्स बजरंग ट्रेडर्स से। तो यहाँ पर हम मेसर्स बजरंग ट्रेडर्स की क्रेडिट साइड में क्रय खाता को लिखेंगे, चार सौ पचहत्तर रुपए से इसकी अमाउंट लिखेंगे और बंद कर देंगे। रमेश क्लॉथ स्टोर्स फरीदाबाद के निम्नलिखित लेन देनों को क्रय बही में दर्ज कीजिए। अप्रैल 2003 अप्रैल 2010 डीसीएम लिमिटेड दिल्ली से कपड़ा क्रय किया। 300 मीटर कॉटन का कपड़ा दर 40 रुपए प्रति मीटर की दर से, 100 मीटर वुलन का कपड़ा दर 110 रुपए प्रति मीटर की दर से। इस पर ट्रेड डिस्काउंट दिया गया 10 प्रतिशत और वेट दिया गया 10 प्रतिशत। अप्रैल 10 सियाराम ब्रदर्स मुंबई से क्रय किया। 150 मीटर सिल्क कपड़ा 150 रुपए प्रति मीटर की दर से, 200 मीटर कॉटन का कपड़ा 40 रुपए प्रति मीटर की दर से। इस पर ट्रेड डिस्काउंट है 15 प्रतिशत और वेट दिया गया 10 प्रतिशत। अप्रैल 18 गोयल फर्नीचर दिल्ली से उधार क्रय किया, चार टेबल प्रति टेबल एक हजार रुपए, दस कुर्सी प्रति कुर्सी तीन सौ रुपए।
25 अप्रैल को रेमंड मिल्स लिमिटेड मुंबई से क्रय किया। 150 मीटर कॉटन का कपड़ा दर सौ रुपए प्रति मीटर की दर से 100 मीटर वुलन का कपड़ा दर 130 रुपए प्रति मीटर की दर से। इस पर ट्रेड डिस्काउंट है 20 परसेंट और वेट है 10 परसेंट। साथ ही साथ इसमें इसमें गाड़ी भाड़ा लगाया गया दो सौ पचास रुपए। इस प्रश्न में हमको रमेश क्लॉथ हाउस फरीदाबाद की परचेज बुक यानी कि क्रय बही बनानी है। अब प्रश्न में जो भी विवरण दिए गए हैं इससे संबंधित उनको हम डेट डालकर यहाँ पर लिखते जाएँगे तिथिवार और सबसे पहले हम विवरण पर्टिकुलर कॉलम में उसको विस्तार से पहले लिखेंगे। जैसे कि यहाँ पे 2010 3 अप्रैल का विवरण दिया गया है, डीसीएम लिमिटेड दिल्ली से खरीदा। और क्या क्या हमने खरीदा है उसको हम लिखेंगे यहाँ पर। 300 मीटर कपड़ा दर चालीस रुपए प्रति मीटर की दर से, तो डिटेल कॉलम में हम इसकी अमाउंट लिख देंगे। 300 मीटर कपड़ा चालीस रुपए के हिसाब से बारह हजार रुपए हो जाएगा। और दूसरा 100 मीटर वुलन क्लॉथ है एक सौ दस रुपए प्रति मीटर की दर से, तो ये डिटेल कॉलम में इसके अमाउंट आ जाएगी 100 और एक सौ दस रुपए प्रति मीटर की दर से ग्यारह हजार रुपए। और इनवॉइस नंबर में इसका जो इनवॉइस है ए वन वन टू इसको हम डाल देंगे। अब डिटेल कॉलम में हम देख रहे हैं कि कुल मिलाकर तेईस हजार रुपए का कपड़ा यहाँ पर खरीदा गया है। और प्रश्न में ये भी जानकारी दी गई है कि इस पर एक तो टेन परसेंट ट्रेड डिस्काउंट है और उसके बाद इसमें हमको वेट भी इसमें हमको वेट भी ऐड करना है। तो सबसे पहले हम ट्रेड डिस्काउंट निकाल लेते हैं। ट्वेंटी थ्री थाउजेंड का टेन परसेंट हम ट्रेड डिस्काउंट कैलकुलेट करेंगे जो कि टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड आएगा। और ट्वेंटी थ्री थाउजेंड से हम इस टेन परसेंट डिस्काउंट यानी ट्वेंटी थ्री हंड्रेड को लेस करेंगे तो ट्वेंटी थाउजेंड सेवन हंड्रेड हमको यहाँ मिल जाएगा। और अब इस ट्वेंटी थाउजेंड सेवन हंड्रेड पर हम टेन परसेंट वेट ऐड करके इसकी जो परचेस प्राइस है वो हम निकालेंगे। तो ट्वेंटी थाउजेंड सेवन हंड्रेड का टेन परसेंट वेट हम इसमें ऐड करेंगे टू थाउजेंड सेवेंटी और ये टोटल हो जाएगा twenty two thousand seven hundred seventy. अब इसके कॉस्ट और वेट को हम अलग-अलग कर देंगे और उसके बाद फिर हम टोटल अमाउंट के कॉलम में इसको लिखेंगे। तो कॉस्ट इसकी थी ट्वेंटी थाउजेंड सेवन हंड्रेड, ये हम अलग लिखेंगे। वेट की जो अमाउंट है वो है टू थाउजेंड सेवेंटी और फिर टोटल जो अमाउंट है वो हम टोटल कॉलम में twenty two thousand seven hundred seventy से इसकी एंट्री करेंगे। अब टेंथ अप्रैल को हम देख रहे हैं सियाराम ब्रदर्स मुंबई से खरीदा है हमने, तो इसकी एंट्री हम कर लेंगे। सियाराम ब्रदर्स मुंबई से खरीदा, उसके बाद हम इसका विवरण लिखेंगे। 150 मीटर सिल्क क्लॉथ 150 रुपए प्रति मीटर की दर से और 150 मीटर कपड़ा 150 रुपए की दर से, यानी कि डिटेल्स कॉलम में हम इसको बाईस हजार पाँच सौ रुपए इसकी एंट्री करेंगे। और फिर 200 मीटर कपड़ा दर 40 रुपए प्रति मीटर की दर से खरीदा है, तो फिर हम डिटेल कॉलम में आठ हजार रुपए से इसकी एंट्री कर देंगे।
और टोटल हम देख रहे हैं कि तीस हजार पाँच सौ रुपये जो है टोटल इसकी अमाउंट है और इस पर हमको ट्रेड डिस्काउंट माइनस करना है। तो प्रश्न में दिया गया है कि पंद्रह प्रतिशत फिफ्टीन परसेंट इसमें ट्रेड डिस्काउंट माइनस करना है। तो थर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड का फिफ्टीन परसेंट यानी four thousand five hundred seventy five हम इसमें ट्रेड डिस्काउंट माइनस कर देंगे तो ये हमारी अमाउंट आ जाएगी twenty five thousand nine hundred twenty five. और अब हम इसमें वेट ऐड कर देंगे तो two twenty five thousand nine hundred twenty five का टेन परसेंट वेट अमाउंट है, इसका टेन परसेंट आएगा two thousand five hundred ninety three. इसको जब हम इसमें ऐड कर देंगे तो ये टोटल अमाउंट हो जाएगी twenty eight thousand five hundred eighty. अब क्योंकि हमको कॉस्ट और वेट को अलग कर करके दर्शाना है तो कॉस्ट को हम twenty five thousand nine hundred twenty five cost के कॉलम लिख देंगे, वेट की जो अमाउंट है two thousand five hundred ninety three इसको वेट के कॉलम में लिख देंगे और टोटल इसकी जो अमाउंट है twenty eight thousand five hundred eighteen फिर इसको हम टोटल के कॉलम में लिख देंगे। अब ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल को हम यहाँ पर देख रहे हैं रेमंड मिल्स लिमिटेड मुंबई से खरीदा है, तो इसका विवरण हम यहाँ पर लिखेंगे। रेमंड मिल लिमिटेड से खरीदा 150 मीटर कॉटन का कपड़ा दर सौ रुपए प्रति मीटर की दर से और इसकी अमाउंट हो जाएगी फिफ्टीन थाउजेंड। उसके बाद हम यहाँ पर देख रहे हैं कि 100 मीटर वुलन क्लॉथ खरीदा है दर एक सौ तीस रुपए प्रति मीटर की दर से, तो इसका विवरण यहाँ पर हम लिख लेंगे 100 मीटर वुलन क्लॉथ दर एक सौ तीस रुपए प्रति मीटर और तेरह हजार थर्टीन थाउजेंड इसकी अमाउंट आ जाएगी डिटेल कॉलम में। अब इन दोनों को जब हम टोटल करेंगे तो ट्वेंटी एट थाउजेंड आ जाएगा और अब इस ट्वेंटी एट थाउजेंड पर हमको ट्वेंटी परसेंट ट्रेड डिस्काउंट लगाना है, तो ट्वेंटी एट थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट हम ट्रेड डिस्काउंट लगा लेंगे जो कि फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड आएगा और इस ट्वेंटी एट थाउजेंड में से फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड हम माइनस कर देंगे और ट्वेंटी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड यहाँ पर हमको इसकी बैलेंस अमाउंट मिल, टोटल अमाउंट मिल जाएगी। उसके बाद हम इसमें वेट हमको ऐड करना है, टेन परसेंट वेट है तो ट्वेंटी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड का टेन परसेंट हम इसमें कैलकुलेट करेंगे जो कि टू थाउजेंड टू हंड्रेड फोर्टी आएगा, इसको हम इसमें ऐड कर देंगे ट्वेंटी फोर थाउजेंड सिक्स hundred forty. और फिर क्योंकि इसमें गाड़ी भाड़ा चार्ज दिया हुआ है तो गाड़ी भाड़ा हम इसमें ऐड कर देंगे टू हंड्रेड फिफ्टी, तो ये हो जाएगा twenty four thousand eight hundred ninety. अब क्योंकि इसमें से हमको कॉस्ट और वेट को अलग करना है तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कॉस्ट जो इसकी थी वो केवल ट्रेड डिस्काउंट के बाद की जो अमाउंट होती है वो ही इसकी ओरिजिनल कॉस्ट होती है। तो केवल ओरिजिनल कॉस्ट जो है इसकी उसको हम कॉस्ट कॉलम में लिखेंगे 22,400 और वेट की जो अमाउंट हमने कैलकुलेट की थी वो थी 2,240, तो उसको हमको वेट कॉलम में लिखना है। फिर गाड़ी भाड़ा जो जो दिया गया था, जितने भी एडिशनल एक्सपेंसेस होते हैं उनके लिए हम अलग-अलग कॉलम बनाते जाते हैं। तो यहाँ पर एक ही एडिशनल एक्सपेंस जो है गाड़ी भाड़ा उसको हम यहाँ पर लिख देंगे 250 और फिर टोटल अमाउंट हम टोटल कॉलम में लिखेंगे 24,809।
और अब जब हम इस पूरे परचेस बुक का टोटल करेंगे तो हम यहाँ पर देखते हैं कि परचेस की जो कॉस्ट है परचेस की गई गुड्स की वो है sixty nine thousand twenty five और टोटल जो वेट लगाया गया है वो है six thousand nine hundred three. Freight जो है, गाड़ी भाड़ा जो है वो 250 है और टोटल अमाउंट जो है इसकी फाइनल अमाउंट जो कैलकुलेट करने के बाद आई है वो है seventy six thousand one hundred seventy eight. अब इस कंडीशन में अगर हमको जनरल एंट्री पास करनी हो तो हम यहाँ पर कंबाइंड एंट्री मिश्रित प्रविष्टि पास करेंगे, जो कि होगी purchase account debit, VAT paid account debit, freight account debit to DCM limited, to Siyaram brothers, to Raymond Mills limited. अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि परचेस जो है टोटल, जो टोटल वाला कॉलम है उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर जनरल एंट्री में अमाउंट की पोस्टिंग करेंगे। तो परचेस जो है वो टोटल यहाँ पर देख रहे हैं sixty nine thousand twenty five है, वैट जो है वो six thousand nine hundred three है, तो वैट अकाउंट पेड के डेबिट साइड में हम six thousand nine hundred three से इसकी एंट्री करेंगे। फ्राइट जो है, गाड़ी भाड़ा जो है वो है 250, तो उसको डेबिट साइड में, क्योंकि वो एक्सपेंस है तो उसको हम डेबिट साइड में 250 लिखेंगे। फिर हम देख रहे हैं टू डीसीएम लिमिटेड, यहाँ पर डीसीएम लिमिटेड की अमाउंट इसमें से कितनी है, तो ये हमको टोटल अमाउंट यहाँ पर दिख रही है 22,770 और टू सियाराम ब्रदर्स, तो सियाराम ब्रदर्स से नेट अमाउंट परचेज की है 28,518, तो इसको हम इसके सामने क्रेडिट कॉलम में लिख देंगे। और उसके बाद तीसरी जो पार्टी है टू रेमंड्स मिल लिमिटेड, तो रेमंड्स मिल लिमिटेड को हम यहाँ पर क्रेडिट करेंगे और इसकी जो अमाउंट है 24,890 उसको हम यहाँ पर क्रेडिट साइड में लिख देंगे। और नरेशन हम यहाँ पे लिख सकते हैं purchase of goods in April 2010, क्योंकि ये जो परचेस बुक बनी है वो total one month April month के लिए बनी हुई है, तो अप्रैल मंथ की टोटल हमने कितनी परचेस की है उसकी एंट्री हमने हमने यहाँ पर की है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार हम क्रय बही का लेखा करते हैं। कई बार हमको इस तरह के प्रश्न भी आते हैं कि क्रय बही के साथ साथ क्रय खाता भी बनाना है, तो क्यों जरूरत पड़ती है क्रय खाते की, क्या इनका औचित्य है, आइए इस पर एक नजर डालें। तो बात अगर हम क्रय खाते की करें तो यहाँ पर वास्तव में हमने देखा अभी जब हम प्रश्न हल कर रहे थे तो क्रय बहियों का जो योग आता था उसको हम क्रय खाते में ट्रांसफर कर देते थे। तो कुल मिलाकर जो क्रय बहियों का योग है वो तो उधार क्रय वाला है और क्रय खाते में जो हम एंट्रीज करते हैं वो नगद क्रय से संबंधित होती हैं। तो ये हम कह सकते हैं कि कुल क्रय जानने के लिए कि नगद और उधार मिलाकर कुल कितना क्रय हुआ है एक निश्चित समय में, एक तो ये जानने के लिए। दूसरी बात हम यहाँ पे कह सकते हैं कि शुद्ध क्रय जानने के लिए जब हम क्रय के साथ क्रय वापसी को माइनस कर देते हैं, ये काम जो है होता है वो सहायक बहियों में ही करते हैं। तो शुद्ध क्रय जो होता है उसकी जानकारी भी हमको क्रय खाते में जब हम इसको ट्रांसफ़र करते हैं तो आसानी से मिल जाती है। तो ये तो बात थी क्रय खाता के साथ क्रय बही की। आइए इससे संबंधित कुछ प्रश्नों पर एक नज़र डालें।